आपको बताएं कि आज ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड की अहम बैठक हो रही है, जिसमें दवा कंपनियों के लिए प्राइस लेबलिंग नियम में बदलाव पर चर्चा हो रही है। बैठक में दवा कंपनियों के लिए एम आर पी के साथ फैक्ट्री और इंपोर्ट प्राइस लिखने पर चर्चा हो रही है। साथ ही एजेंडे में ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स रूल उन्नीस सौ पैंतालीस में बदलाव पर बातचीत शामिल है। बैठक में इस बात पर भी चर्चा है कि सबसे ज्यादा बिकने वाली दवाइयों की ट्रैकिंग के लिए कोड लाया जाए ताकि ग्राहक असली और नकली दवा की पहचान कर पाए। इसके लागू होने से ग्राहक एक एस एम एस के जरिए पता कर पाएगा कि दवा असली है या फिर नकली। बैठक में दवा की खराब क्वालिटी के लिए मैन्युफैक्चरर के साथ साथ उनकी मार्केटिंग करने वाली कंपनियों को भी जिम्मेदार बनाने पर चर्चा हो रही है। मेरे सहयोगी अनुराग शाह इस वक्त और जानकारी के लिए मेरे साथ है। अनुराग, इसका मतलब यह हुआ कि बैठक में कंज्यूमर के लिए अच्छी खबर निकल कर आ सकती है, मतलब मैं घर बैठकर ये जान सकती हूँ कि दवा असली है या नकली। कैसे काम करेगा ये पूरा मैकेनिज्म, जरा ये समझाइए।
जी बिल्कुल, जो ड्रग टेक्निकल एडवाइजर बोर्ड की बैठक चल रही है उसके जो मुख्य एजेंडे हैं, तो मुख्य एजेंडे में जो बातें हैं उसमें ये सबसे पहले ये बात है कि प्राइस लेबलिंग के नियम में बदलाव किया जाए। जैसे जिस तरह से जो दवाई की जो स्ट्रिप होती है उस पर अभी केवल एम आर पी लिखा हुआ होता है, तो उसमें जो फैक्ट्री से जब बाहर निकल रही हो दवाई तब उसकी उसकी लागत क्या है उसको उसको भी वहां पर बताया जाए, जिससे ग्राहक है तो वो दवाई खरीद रहा हो तो उसे पता चले कि फैक्ट्री से जब ये दवाई बाहर निकल रही है तब उसकी कीमत क्या है और एम आर पी की क्या स्थिति है। इसके अलावा जो टॉप तीन सौ सेलिंग ब्रांड है उसके वहां पर एक ट्रैकिंग कोड लागू किया जाए, ये भी बैठक के अंदर एजेंडे में है, जिसमें ग्राहक ये पता लगा सके एक एस एम एस के जरिए कि जो दवाई वो खरीद रहा है, क्योंकि महंगी दवाई होती है, वो असली दवाई है या नकली दवाई है। इसके अलावा कई बार ये होता है कि जो बड़ी फार्मा कंपनियां होती है वो छोटी फार्मा कंपनियों के जरिए अपनी ब्रांड की मार्केटिंग कराती है, तो ये भी एजेंडे में बताया गया है कि जो मार्केटिंग करने वाली कंपनियां हैं उनकी भी जवाबदेही तय हो, उनके ऊपर भी अगर कुछ गड़बड़ी होती है तो उनके ऊपर भी एक्शन लिया जाए। इसके अलावा जो दवाइयां होती है जिनकी सोर्सिंग होती है, कई बार वेज सोर्सिंग होती है, कई बार नॉन वेज सोर्सिंग होती है, तो दवाई के ऊपर ये बाकायदा मेंशन किया जाए कि जो दवाई बनाई गई है उसकी सोर्सिंग वेज है या नॉन वेज है, यानी ग्रीन या फिर रेड मार्क हो, लेबल हो।
जी
इसके अलावा एक और जो एजेंडे के अंदर पॉइंट है वो है कि दवा कंपनियों के लिए मेडिसिन बैंक में एक परसेंट अपना मुनाफा का डालना होगा। जिस तरह से सी एस आर का नियम है कि दो परसेंट आपको सी एस आर के लिए देना होता है, उसी तर्ज पर सी एस आर का एक परसेंट हिस्सा आपको मेडिसिन बैंक में डालना होगा। इसके अलावा जो टूथपेस्ट बनते हैं जहां उनमें जो फ्लोराइड का इस्तेमाल होता है, तो बकायदा आपको ये बताना होगा कि इन टूथपेस्ट के अंदर किस मात्रा में फ्लोराइड का इस्तेमाल हुआ है।
जी हम्म
तो ये मोटे मोटे जो एजेंडा आज बैठक हो रही है उसके अंदर।
तो मतलब कुल मिलाकर देखा जाए तो ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड की इस अहम बैठक से कंज्यूमर्स के लिए अच्छी खबरें सामने निकल कर आ सकती है, जिनका हमने जिक्र किया। क्या अपडेट रहता है आपसे आगे भी लेते रहेंगे। फिलहाल इस जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया।